नमस्कार, Power Breakfast में आपका स्वागत है। मैं हूं डिम्पी कालरा। तो आज मार्केट के पास थोड़े से कमजोर संकेत हैं। ये सं, कमजोर संकेत थोड़े ग्लोबल मार्केट से हैं। कल की जबरदस्त तेजी के बाद कल का सेकंड हाफ तो बाजार के लिए बड़ा ऐतिहासिक रहा। हमने अच्छी खासी बढ़त दिखाई, 11,700 की टेरिटरी में पहुंचे, न केवल पहुंचे बल्कि वहां पे क्लोजिंग भी हमने की। और ये कल का मूव आप देख पा रहे हैं, ये लास्ट के डेढ़ दो घंटे का मूव है। लेकिन आज अगर आप ग्लोबल मार्केट के हिसाब से देखेंगे तो SGX Nifty आपको 24-25 पॉइंट नीचे दिख रहा है। उसके बावजूद भी हम 11,710 के ऊपर मेंटेन कर रहे हैं SGX Nifty के हिसाब से भी। आज एक बार पहले जरा ग्लोबल मार्केट्स का रुख लेंगे और उसके बाद अलग-अलग आंकड़ों के जरिए, यानी कि जिनके रिजल्ट्स आ चुके हैं, जिनके रिजल्ट्स आने हैं, इन सब पे भी चर्चा होगी। लेकिन शुरुआत कर रहे हैं पहले अहम ट्रिगर्स के साथ। ट्रिगर्स में सबसे पहले तो ग्लोबल मार्केट्स, इसके थोड़े कमजोर संकेत हैं। यूएस की अच्छी खासी क्लोजिंग थी, ऑलमोस्ट लाइफ टाइम हाई के आसपास चलने वाले थे, लेकिन हाँ थोड़ा सा डिस्टेंस थोड़ा और बढ़ गया, तो बिल्कुल जो टचिंग डिस्टेंस है अभी भी वो बकाया है। इसके अलावा April series की आज वायदा एक्सपायरी है। ये सीरीज अपने आप में इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अगली सीरीज के अंदर हम चुनावी नतीजे देखेंगे। तीन फेज के चुनाव हमने इसी सीरीज में देखे हैं, अगली सीरीज चुनावी नतीजों की होगी, तो इसलिए जो रोल ओवर का आंकड़ा है और इस पर जो पूरी स्ट्रेटजी है वो हम आपके सामने रखने वाले हैं। Maruti, TATA steel, एक्सिस बैंक के नतीजे हैं। एक्सिस बैंक भी हमने हेडलाइंस में भी आपके सामने बात रखी थी कि ये हो सकता है बैंक घाटे से मुनाफे में आ जाए तिमाही आधार पर, तो इस पर ज़रूर ध्यान रखिएगा। ये आज का सबसे क्रिटिकल नंबर होगा। और इसके अलावा बायोकॉन, नेस्ले और आईसीआईसीआई एमसीएक्स से माफ़ कीजिए, उसके भी नतीजे होंगे, उस पर भी हम बातचीत करने वाले हैं। लेकिन सबसे पहले जरा जल्दी से संदीप से जान लेते हैं ग्लोबल मार्केट के संकेत क्या हैं, फिर खबरों वाले शेयर और एनर्जी से स्ट्रेटजी भी जानेंगे। संदीप बताएं।
देखिए डिम्पी, संकेत कमजोरी कह सकते हैं आप। SGX Nifty देखिए लाल निशान में है। कल की मजबूती जो आप कह रहे थे कि कल लेटर हाफ में जिस तरह से हमने परफॉर्मेंस किया था, उसके बाद आप देखिए आज SGX Nifty एक समय तो ग्यारह सात सौ के नीचे भी फिसल गया था, अभी भी एक चौथाई फीसदी के आसपास ही गिरावट है। Asian markets मिले जुले हैं। ज़्यादातर मार्केट्स अगर आप देखें तो आपको कमजोरी नजर आएगी। जापान का मार्केट छोड़ दीजिए जहां आज बैंक ऑफ जापान की पॉलिसी बैठक है, तो बाकी सभी मार्केट्स में आपको ज़्यादा करके लाल निशान के साथ ही कारोबार नजर आएगा। और खास बात यह है कि कल अमेरिकी बाजार रिकॉर्ड ऊंचाई से फिसलते हुए दिखे हैं। बड़ी गिरावट नहीं थी, ये राहत की बात है, लेकिन एक चौथाई फीसदी के आसपास की गिरावट जरूर देखने को मिली। नतीजों का मौसम है, वहाँ पर नतीजे आ रहे हैं। खास तौर पे कैटरपिलर और ए टी एंड ए टी, इनके नंबर्स के बाद जो शेयर गिरे हैं उसका इंपैक्ट एस एन पी और Dow Jones दोनों के ऊपर देखने को मिला था। डाउ करीब साठ अंक के आसपास गिर के बंद हुआ। नतीजों का इंपैक्ट यूरोपियन मार्केट्स में भी था, मिले जुले बंद हुए और ज़्यादातर मार्केट्स अगर आप देखें यूरोप में भी लाल निशान के साथ ही गिरते हुए बंद, गिर के ही बंद हुए हैं। और हमारे लिए जो सी टू फैक्टर है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी भी अगर आप देखें क्रूड थोड़ा सा नीचे आया है, अभी साढ़े चौहत्तर के आसपास के लेवल ब्रेंट में है, डब्ल्यू टी एच छियासठ डॉलर के आसपास अभी भी है और उसके साथ साथ कल फिर से रुपया कमज़ोर हुआ और अब सत्तर के आसपास के जो लेवल्स हैं वो देखने को मिल रहे हैं। तो हमारे लिए जो दिक्कत की बात है, विदेशी फ्रंट से ज़्यादा छोड़ दीजिए, जो घरेलू फैक्टर्स हैं जिसमें सी टू फैक्टर आप जो बोलते हैं डिप्पी, वो ज़्यादा अहम है, क्योंकि ये दोनों फैक्टर कहीं ना कहीं चिंताजनक स्थिति में अभी भी है। देखिए रुपया सत्तर के आसपास है और क्रूड में कल अगर आप यूएस में देखिए तेल भंडार बहुत ज़्यादा बढ़ा जितना अनुमान है, लेकिन पेट्रोल भंडार घटा है। तो यूएस वाला क्रूड जरूर घटा है, लेकिन ब्रेंट क्रूड देखिए अभी भी साढ़े चौहत्तर डॉलर के आसपास के लेवल्स देखने को मिल रहे हैं। तो नो डाउट अगर आप देखें बहुत ज़्यादा कमज़ोर नहीं है ग्लोबल संकेत, लेकिन जो सी टू फैक्टर है ये कितना चिंता का विषय है और कितना वे करता है ये देखना बहुत इंपॉर्टेंट होगा।
ये डॉलर इंडेक्स 98 हो गया, इसका क्या मतलब समझे?
इसका आप देखिए सीधा सरोकार आप रुपए से देखिए ना, सत्तर के आसपास के जो लेवल्स देखने को मिल रहे हैं, ये अपने आप ही दर्शा रहा है कि अगर डॉलर कमजोर और मजबूत होगा, जिस तरह से मार्केट रिकॉर्ड हाई के आसपास पहुंच रहे हैं, तो जाहिर सी बात है ना केवल Indian markets इंडियन करेंसी है, जो बाकी करेंसीज है उनके लिए भी कहीं ना कहीं दिक्कत की बात है, खासतौर पर जो इमर्जिंग देश हैं उनके लिए। तो आप देख ही रहे हैं सत्तर के आसपास के लेवल्स रुपये में आ चुके हैं।
एक जो ट्रेड वॉर को लेकर बैठक होनी है अगले हफ्ते, उसकी क्या इंपॉर्टेंस है?
देखिए उसकी इंपॉर्टेंस आप देखिए, जो परसों का सेशन था यूएस के मार्केट्स में, ऑलरेडी कहीं ना कहीं यूएस के मार्केट ने इस चीज़ को पचा लिया है और रिकॉर्ड हाइस के आसपास आप देखिए कारोबार फिर से देखने को मिल रहे हैं। दिसंबर में आपको याद होगा यूएस के मार्केट्स में बहुत बड़ी गिरावट हुई थी और उस गिरावट के बावजूद आप देखिए फिर से चार महीने के अंतराल में ही देखिए मार्केट फिर से रिकॉर्ड हाई के आसपास पहुंच गए हैं।
हाँ हाँ। ठीक है
तो कहीं ना कहीं चाहे Indian markets की बात कीजिए चाहे यूएस की बात कीजिए, ये जो ट्रेड वॉर वाला मामला है ना, वो कहीं ना कहीं मार्केट्स में डिस्काउंटेड है, ऐसा ज़्यादातर जानकार मान के चल रहा है।
ठीक है, मामला ये तो डिस्काउंटेड है, लेकिन डॉलर इंडेक्स ये करेंसी को कमज़ोर कर रहा है। कुल मिला के US markets के अंदर अर्निंग्स चल रही है, अर्निंग के उतार चढ़ाव के एक रेंज में ट्रेड होता हुआ दिखा, स्लाइटली गिरावट के साथ था। बहुत शुक्रिया आपका ये जानकारी हमको देने के लिए। अब आगे बढ़ते हैं, आज के ग्लोबल मार्केट के बाद दूसरा जो अहम ट्रिगर है जो आप सबसे ज़्यादा नोटिस करेंगे, देखेंगे, वह एक्सपायरी का एक्शन। तो एक्सपायरी का एक्शन कैसे रहेगा उसका एक पहले से पूर्वानुमान भी है। रजत मेरे सहयोगी मेरे साथ जुड़ रहे हैं, आपको बताएंगे कि एक्सपायरी कहाँ पे और कैसे कट सकती है। रजत बताएं।
जी बिल्कुल, हालांकि SGX Nifty में भी दबाव देखने को मिल रहा है, लेकिन जो ज़्यादातर ब्रोकर्स हैं वो आज बेट लगा रहे हैं कि 11,700 के लेवल को किसी ना किसी तरीके से होल्ड करेंगे, क्योंकि Zee Business पोल में भी 11,700 से 11,750 ये ज़्यादातर जानकार मान रहे हैं कि एक्सपायरी इन लेवल्स पे कटेगी। 45% आंकड़ा है यहाँ पर, और इसके ऊपर भी जहां पर खड़े हैं 11,750 से 11,800 की रेंज में भी 30% ब्रोकर्स का मानना है कि हो सकता है कि मूव पॉजिटिव साइड पे यहाँ पर बनता हुआ नजर आए। देखना होगा ओपनिंग कैसे होती है, लेकिन बायस पॉजिटिव है क्योंकि डाउन साइड रिस्क मात्र 25% जानकार मान रहे हैं कि इन लेवल से देखने को मिलेगा। तेजी में ही हो सकता है कि एक्सपायरी करती हुई नजर आए। और ऊपर से Nifty बैंक बहुत स्मार्ट रिकवरी कल के सत्र में मेन इंडाइसिस पे आती हुई नजर आई थी। अब जो लेवल्स आ रहे हैं वो उनतीस नौ सौ से लेकर तीस हजार ये लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। एक्सपायरी पे पैंतालीस परसेंट जानकार मान रहे हैं और तीस हजार के ऊपर निकलने की प्रोबेबिलिटी भी पैंतीस परसेंट जानकार मान रहे हैं। तो यहां पर भी बायस पॉजिटिव है, कोई भी डिप आए तो निचले स्तरों से हो सकता है फिर से एक स्मार्ट पुल बैक या फिर खरीदारी होती हुई नजर आएगी।
यहाँ पे खड़े हैं वहाँ से ऊपर की एक्सपायरी आप बता रहे हैं दोनों ही के अंदर, बैंक Nifty के अंदर भी और Nifty के अंदर भी। इस बीच जरा एफ और डी का कामकाज भी देख लेते हैं, फिर अनिल जी से जुड़ते हैं और उनसे स्ट्रेटजी जानेंगे। पहले एफ का कैश सेगमेंट में कामकाज देखिए, नौ सौ चौहत्तर करोड़ रुपए की खरीदारी इनकी तरफ से हुई है, डी की तरफ से साढ़े छह सौ करोड़ रुपए के आसपास की बिकवाली हुई है। कुल मिला के वायदा बाजार के अंदर एफ एंड ओ के अंदर जो एफ का कामकाज है वो साढ़े सात सौ करोड़ का प्लस का रहा है। अब इनके अलग अलग सेगमेंट आपके सामने आ जाएंगे, वायदा में कहाँ पे क्या क्या हुआ। फ्यूचर्स के अंदर साढ़े चार सौ करोड़ के आसपास खरीदारी, ऑप्शंस 125, एक्सपायरी से टिपिकली ऑप्शंस थोड़ा पहले बड़ा आंकड़ा मिलता है, इस बार कम मिला 125 करोड़, इसका मतलब समझेंगे। स्टॉक्स फ्यूचर्स के अंदर प्लस हुआ है यानी कि खरीदारी हुई है वह है तीन सौ बयासी करोड़ रुपए के आसपास की। ये एफ का कामकाज है वायदा बाजार के अंदर और कैश सेगमेंट के अंदर। अब अनिल जी से जुड़ते हैं, जानते हैं आज की strategy. Anil sir good morning. वैसे आज ग्लोबल मार्केट के संकेत उतने हक में तो नहीं है, लेकिन अगर आप इसको छोड़ भी देंगे तो कल का एक्शन इतना जोरदार था कि इसको आज छोड़ने का मन भी किया जा सकता है। आज बाजार कैसे चलेगा सर?
हम्म। जितना नीचे आप खुलवा सके उतना बेहतर है डिम्पी।
अच्छा।
और अगर ये पैंतीस चालीस पॉइंट नीचे एसजीएक्स दिख रहा है तो मेरे तो मुंह में पानी आता है कि इतना गैप से खुल जाए तो फिर क्या कहना है।
हाँ। हाँ।
लेकिन लगता नहीं खुलेगा ग्यारह सात सौ के नीचे। अगर वहां भी खुल जाए तो बड़ी बात है।
हाँ।
तो गिरावट के साथ खुलेगा तो रिकवरी भी आएगी और खरीदारी भी, तो कोई खास चिंता वाली बात है नहीं, डरने की जरूरत है नहीं।
हम्म।
मेरे लिए ग्लोबल संकेत न्यूट्रल है।
हम्म।
अमेरिकी बाजार हल्की कमजोरी के साथ बंद हुए हैं, करेंसी वही है, कच्चा तेल वही है, और और करेंसी हमारी कमजोर थोड़ी हुई भी है तो हमारी अकेले की तो नहीं हुई है, पूरी दुनिया भर की हुई है।
हाँ।
अभी आप और संदीप बात भी कर रहे थे कि देखिए डॉलर इंडेक्स 98 पर आ गया, तो सारी करेंसी डॉलर के सामने कमजोर हो रही है, तो थोड़ा हम भी गिर जाए तो क्या फर्क पड़ता है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए बहुत चिंता करने की जरूरत नहीं है। एक्सपायरी का एक्शन है और एक्सपायरी के लिहाज से और जो वॉलेटिलिटी इंडेक्स चौबीस के आसपास बना हुआ है उसे थोड़ा उतार चढ़ाव तो रह गई। तो जितना बेहतर है कि जितना कमजोर खुले उतना रिकवरी के चांसेस बढ़ जाते हैं। मेरा ये मानना है कि ग्यारह हजार छह सौ पचास से लेकर ग्यारह हजार आठ सौ ये थोड़ी बड़ी रेंज आज मैंने दी है Nifty की ट्रेडिंग के लिहाज से, और इस बीच में ग्यारह हजार सात सौ निर्णायक लेवल है जिसके आसपास शायद हम शुरुआत करें।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर इस रेंज के बाहर निकले तो पचास पॉइंट और गिन लीजिए, यानी कि ग्यारह छह सौ पचास के नीचे पचास पॉइंट की रिस्क खुलती है और ग्यारह आठ सौ के पार निकले तो लाइफ टाइम ग्यारह हजार आठ सौ छप्पन उधर आगे बढ़ने का मौका बन सकता है। तो वो भी इसलिए बड़ी रेंज इसलिए दे रहा हूँ कि आज एक्सपायरी अदरवाइज तो शायद छोटी रेंज से ही काम चल जाता है। बैंक Nifty का जहां तक सवाल है उनतीस हजार नौ सौ आपके लिए निर्णायक लेवल का काम करेगा। उन, बेसिकली उनतीस आठ सौ के नीचे आप कमजोर होना शुरू करेंगे और उनतीस नौ सौ के ऊपर और मजबूत होना शुरू करेंगे, ये आपके लिए रेंज हो सकती है।
हम्म।
तीस हजार अल्टीमेटली बड़ा अहमियत वाला लेवल है। अगर तीस हजार को पार करके हम टिक गए ऊपर की तरफ तो फिर आपको दो सौ पॉइंट तुरंत मिलेंगे और नीचे उनतीस सात सौ आपके लिए रेंज का निचला स्तर है, इसके नीचे फिसले तो 200 पॉइंट की जगह और खुल जाती है। तो उनतीस सात सौ से तीस हजार की रेंज बैंक Nifty पर आपको ध्यान में रखना है।
सर आज Nifty बैंक Nifty में लीडरशिप किसके हाथ में रह सकती है? एक्सिस बैंक के आज नंबर्स भी हैं।
हम्म, ये सवाल थोड़ा सा मुश्किल है एक्चुअली, लीडरशिप किसके हाथ रह सकती है, क्योंकि कल Nifty बैंक Nifty दोनों ने ठीक प्रदर्शन किया है।
हम्म।
आ, मुझे फिर भी ऐसा लगता है कि एक्सपायरी के लिहाज से ज्यादा संभावना है कि लीडरशिप Nifty से आए।
हम्म ठीक है, अगर Nifty पे लीडरशिप है तो कौन सा सेक्टर ज़्यादा स्ट्रांग होगा? Nifty को कौन मजबूत करेगा?
सीमेंट सीमेंट अच्छा लग रहा है।
बैंक्स? हम्म
सीमेंट में लगता है कल की खरीदारी और बढ़ेगी। अल्ट्राटेक के रिजल्ट जो बारीकी से देखे हैं उसके बाद और अच्छे लग रहे हैं।
हम्म
और एक और एक चीज सीमेंट सेक्टर को लेकर बढ़िया दिख रही है अल्ट्राटेक के नतीजे के बाद, जो अगर आप सेक्टर पर देखें तो सेक्टर में कैपेसिटी यूटिलाइजेशन सत्तर परसेंट के पार निकला है कई सालों बाद।
हम्म हम्म
ये सीमेंट में एक बुल ट्रेंड की तरफ इशारा कर रहा है। हमने जो रिसर्च गुरुकुल में भी डिस्कशन किया था कि सत्तर परसेंट के पार इन रियलाइजेशन कैपेसिटी यूटिलाइजेशन होता है, वो इंडस्ट्री की हालत बेहतर होने के संकेत दिखाता है।
हम्म
और कल इसीलिए आप देखिए खाली एक अल्ट्राटेक ने सारे सीमेंट शेयरों के को चमका दिया है। तो मुझे लगा सीमेंट एक अच्छा है। एनबीएफसी चुनिंदा ये बढ़ेंगे नंबर्स के लिहाज से। एमएनएम फाइनेंस शानदार नंबर है, उसका असर आपको देखने को मिलेगा। तो एनबीएफसी और साथ ही सीमेंट, ये दो सेक्टर मुझे ठीक दिखे आज।
ठीक है सर, बहुत शुक्रिया आपका। आज मार्केट फिर से तेज़ हो सकता है, यानी कि जितना गिर जाए नीचे, यानी कि जितना SGX Nifty आपको कमज़ोर दिख जाए उतना बेहतर हो सकता है, क्योंकि ये बाद में तेज़ भी हो सकता है। कल की ज़बरदस्त शॉर्ट कवरिंग के बाद आज शॉर्ट कवरिंग का दूसरा फेस दिख सकता है, या तो खरीदारी भी आपको मार्केट में आएगी, ऐसे संकेत दिख रहे हैं। तो जब बाजार खुलेगा एक बार वापस इसके बारे में चर्चा करेंगे। आगे बढ़ रहे हैं, पूजा से जानते हैं आज के खबरों वाले शेयर्स। पूजा बताएं आप।
जी, आज नतीजों पर ही ज़्यादा फोकस रहेगा। शुरुआत सबसे पहले आज आने वाले नतीजों से कर लेते हैं। बायोकॉन पर आज नज़र रखें, कंपनी के आज नतीजे भी आएंगे और इसके अलावा बोनस शेयर जारी करने पर भी विचार किया जाएगा।
हम्म
तो आज बायोकॉन फोकस में रहेगा और इसके अलावा Maruti, एक्सिस बैंक और TATA steel जैसी कंपनियों के नतीजे आएंगे। Nifty स्पेस से, एफएनओ स्पेस से नेस्ले India और बायोकॉन के नतीजे हमने बताए। उसके अलावा एमसीएस अपने नतीजे जारी करेगी, तो यहाँ नजर रखिए। और कैश सेगमेंट से Rallis India, SBI life insurance, Aditya Birla money और साइंट, ये सभी कंपनियां आज अपने नतीजे घोषित करेंगी, तो यहाँ आपको नजर रखनी है। अब बात करते हैं उन नतीजों की जो कल देर शाम आए हैं। इसमें सबसे पहले दो बड़ी Nifty कंपनियों की बात करें तो India बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के नतीजे कमजोर दिखाई दे रहे हैं, जिसका कि हम अनुमान भी कर रहे थे। एनआईआई में चार परसेंट की गिरावट आई है और मुनाफे में भी करीब सात परसेंट की गिरावट इस बार दर्ज हुई है। वहीं दूसरी तरफ भारती इंफ्राटेल के नतीजे भी अनुमान से काफी ज्यादा कमजोर ही नजर आ रहे हैं। आय में गिरावट दर्ज हुई है एक परसेंट की, मार्जिन यहाँ कमजोर दिखाई दे रहे हैं और मुनाफे का भी जो आंकड़ा है वहां पर छह परसेंट की गिरावट इस बार दर्ज हुई है। तो कमजोर नंबर्स India bulls और भारती इंफ्राटेल के। एफएनओ स्पेस से आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल ने अपने नतीजे घोषित किए हैं, जिसके ये नतीजे मिले जुले दिखाई दे रहे हैं। टोटल इनकम में काफ़ी शानदार बढ़त हुई है, लेकिन जो की उम्मीद कर रहे थे कि कंपनी का कुछ प्रोडक्ट्स पर काफ़ी फोकस रहेगा, यूलिप जैसे प्रोडक्ट पर, और इसके चलते कंपनी के कुछ एक्सपेंसेस बढ़ सकते हैं और उसी का असर कंपनी के मुनाफे में दिखा, जिसमें कि करीब तेईस परसेंट की गिरावट इस बार दर्ज हुई है।
हम्म
वहीं दूसरी तरफ एमएनएम फाइनेंस के नतीजे काफ़ी शानदार इस बार देखे गए हैं और इसकी हम उम्मीद भी कर रहे थे। एनआईआई में करीब तीस परसेंट की ग्रोथ और मुनाफे में अस्सी परसेंट से ज्यादा की ग्रोथ इस बार टच हुई है और एयूएम में जो ग्रोथ हुई है वो पिछले बारह क्वार्टर में इस बार सबसे ज्यादा है।
हम्म
तो शानदार नंबर्स।
हमारा अनुमान तो कमजोरी का था ना मैडम फाइनेंस पे।
एमएनएम फाइनेंस पिछले कुछ समय से कमजोर भी चल रहा था, लेकिन उसके बाद से पिछला जो क्वार्टर था, मतलब अगर आप एफ वाई नाइनटीन की बात करेंगे, सुधार का दौर चालू हो चुका था कंपनी के लिए, और अभी हम देख रहे हैं कि लगातार एक टर्न अराउंड स्टोरी बनी हुई है और एयूएम जो इस बार आया है वो अपने रिकॉर्ड लेवल पर है।
हम्म हम्म अच्छा। हम्म
मतलब अगर हम पिछले बारह क्वार्टर से कंपेयर करेंगे तो अपने हाईएस्ट लेवल पर इस बार कंपनी ने पोस्ट किया है।
तो मतलब जोरदार रिएक्शन मिलेगा इस पर।
जोरदार रिएक्शन, और एमएनएम फाइनेंस से हम उम्मीद भी कर रहे थे अच्छे नंबर्स की, उतना ठीक नहीं दिखाई दे रहा है इस वक्त।
आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल उतना ठीक नहीं रहा।
आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल मिले जुले नतीजे हम कह सकते हैं आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल की तरफ से। तो ये तो बात हुई नतीजों की। कुछ और स्टॉक्स पे अगर नजर डालें तो एसबीआई पर नजर रखें। बोर्ड की बैठक हुई थी जिसमें कि 250 करोड़ डॉलर यानी कि लगभग लगभग 17,000 करोड़ रुपए जुटाने के लिए बोर्ड की मंजूरी मिल चुकी है। और इप्का लैब भी फोकस में रहेगा। का एक कंपनी है रामदेव
ये सत्रह हजार करोड़ कैसे जुटाएंगे पूजा?
बॉन्ड्स के जरिए, बॉन्ड्स के जरिए एफ I twenty में जुटाने की मंजूरी मिल चुकी है।
अच्छा ठीक है,
और इसके अलावा इप्का लैब्स भी फोकस में रहेगा। रामदेव केमिकल्स के साथ करार कर लिया है और करीब 180 करोड़ में रामदेव केमिकल्स को खरीदने की योजना बना रही है इप्का लैब्स। तो आज इस खबर के चलते इप्का लैब्स पर भी नजर रखिए। कल तो कमजोरी थी लेकिन आज इस खबर का रिएक्शन कुछ देखने को मिल सकता है।
ठीक है। Maruti, TATA steel और एक्सिस बैंक, इन तीनों के आने हैं नतीजे। पहले एक एक करके शुरुआत करते हैं ताकि आप नोट भी करें और उसको समझ लीजिए। कुशल, Maruti से शुरू कीजिए। Maruti के नंबर्स कैसे आ रहे हैं?
जी, ऑटो स्पेस पूरा इम्पैक्ट पे रहा है, लास्ट छः महीनों में काफ़ी दबाव देखने को मिला है। तो जाहिर सी बात है Maruti सुजुकी की जो नंबर्स है वो वीक रहने के अनुमान है। अगर आप मुनाफे को देखें तो उसमें करीब साढ़े दस परसेंट की गिरावट देखने को मिल सकती है। साथ साथ मार्जिन फ्रंट पे करीब सवा दो परसेंट की गिरावट हमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि रियलाइजेशन जो है कंपनी की वो करीब 1.4 परसेंट घटी है और साथ साथ वॉल्यूम फ्रंट पे भी आपको दबाव देखने को मिला, करीब पौने एक परसेंट की जो घटी है वॉल्यूम, हो सकता है उसकी वजह से रेवेन्यू जो है वो करीब पॉइंट फाइव परसेंट की गिरावट उसमें भी देखने को मिले।
कुल मिला के सभी फ्रंट पे कमजोर है। मार्जिन दो परसेंट गिरेंगे, मुनाफा दस परसेंट गिरेगा, वॉल्यूम एक परसेंट गिरेगा, आय आधा परसेंट गिर जाएगी। Maruti के नंबर ये सब गिरावट के सूचक हैं। अच्छा, TATA steel की ओर बताइए।
TATA steel के नंबर्स जो हैं वो मिक्स फ्रंट पे रह सकते हैं, मिले जुले रह सकते हैं। एडजस्टेड मुनाफा आप देखिए करीब 25 परसेंट की गिरावट उसमें देखने को मिल सकती है, क्योंकि ब्याज खर्च कंपनी का बढ़ा है, साथ साथ टैक्स रेट में बढ़ोतरी देखी गई है। वहीं मार्जिन फ्रंट पर आप देखिए तो उसमें भी करीब 2.3 परसेंट की गिरावट देखने को मिल सकती है, क्योंकि घरेलू जो कीमतें हैं स्टील की वो उसमें गिरावट आई है, साथ साथ रियलाइजेशंस पर भी दबाव देखने को मिला है। पर आय फ्रंट पे कंपनी 20 परसेंट की ग्रोथ दिखा सकती है, क्योंकि डोमेस्टिक वॉल्यूम जो है कंपनी की वो 15 से 18 परसेंट बढ़ सकती है।
तो इसको कैसे समझेंगे? अगर एक लाइन में बोले TATA steel के नंबर खराब होंगे कि अच्छे होंगे?
इसको हम थोड़ा वीकर साइड पे देख सकते हैं, क्योंकि मार्जिन और मुनाफे फ्रंट पे कमजोर है नतीजे।
ठीक है, ठीक है। तीसरी कंपनी है एक्सिस बैंक, इसके नतीजे कैसे आ रहे हैं?
इसके नतीजे बेहद शानदार रहेंगे। अगर आप मुनाफे को देखें तो वो घाटे से, मतलब इक्कीस दो हज़ार एक सौ अट्ठासी करोड़ का घाटा था कंपनी का पिछले साल। आ, इस बारी हमारा अनुमान है कि 1518 करोड़ का मुनाफा आ सकता है कंपनी का। वहीं आप जीएनपीए देखिए वो करीब करीब फ्लैट रहेंगे 5.8 परसेंट पर। साथ साथ प्रोविजन जो है क्वार्टर ऑन क्वार्टर उसमें 23 परसेंट की गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। और कंपनी की जो एनआईआई है, नेट इंटरेस्ट इनकम, ब्याज से आए, उसमें करीब 19 परसेंट की बढ़त देखने को मिल सकती है। साथ साथ कंपनी की जो लोन बुक है उसमें 16 परसेंट की बढ़त आपको देखने को मिल सकती है।
हम्म ठीक है, इंटरेस्टिंग। एक्सिस बैंक तो आप बहुत इंटरेस्टिंग बता रहे हैं, घाटे से मुनाफे में आ सकता है, इस पर सबसे ज़्यादा नजर होगी आज हमारी। नंबर्स हम दिन भर में और भी आपके सामने डिस्कस करते चलेंगे। शुक्रिया कुशल ये तीनों कंपनीज पे जानकारी देने के लिए। रोहित शिंगरे इस बीच मेरे साथ जुड़ चुके हैं। रोहित, Nifty पे क्या करना है आज, खरीदना है ना? Good morning.
Good morning Dimpy, बिल्कुल खरीद के चलेंगे। I think eleven thousand seven hundred के अंदर हमने काफी अच्छी राइटिंग देखी थी, उसके ऊपर इंडेक्स निकला है, क्लोजिंग हुई है।
hmm
I think एक शॉर्ट कवरिंग मूव अभी भी आ, आने की उम्मीद कर सकते हैं, बिल्कुल खरीदना है। इलेवन थाउजेंड सिक्स फिफ्टी का स्टॉप लॉस रहेगा, ऊपर की तरफ eleven thousand seven eighty eight hundred के जोन में टारगेट रहेंगे।
ठीक है, डी मार्ट भी आज आप खरीदोगे?
बिल्कुल बिल्कुल, uh, काफी अच्छा एक पुल बैक हम लोग को येस बैंक प्लस डीमार्ट दोनों ही स्टॉक में देखा था। I think आज मूव एक्सटेंड हो सकता है, तो दोनों में ही खरीदारी की सलाह रहेगी। डीमार्ट में ही बाय करने की सलाह रहेगी और येस बैंक के अंदर ही बाय करने की सलाह रहेगी। डीमार्ट के अंदर तेरह सौ साठ का टारगेट रहेगा, तेरह सौ पंद्रह का स्टॉप लॉस रखना है। और येस बैंक के अंदर हम लोग को ऊपर की तरफ दो सौ चौवालीस के लिए प्ले स्टॉप का टू थर्टी फाइव का रहेगा।
ठीक है, येस बैंक भी आप कह रहे हैं खरीदना है, डी मार्ट भी खरीदना है, Nifty भी खरीदना है, तीनों के लेवल्स आप नोट कर लें। ये आज रोहित की तरफ से तीनों ट्रेड हैं, कमोडिटीज़ के ट्रेड, वो जरा नोट कीजिएगा। आज हमने अजय केडिया से बातचीत की, वो कह रहे हैं कि सिल्वर के अंदर खरीदारी करके चले, गोल्ड नहीं कह रहे, सिल्वर कह रहे हैं। सैंतीस हज़ार छः सौ का टारगेट उनका है। उनका मानना है कि क्योंकि सिल्वर ना आधा इंडस्ट्रियल भी हो गया है, ये सिर्फ प्रीशियस मेटल नहीं, आधा इंडस्ट्रियल कमोडिटीज़ भी है, इसलिए सैंतीस हज़ार छः सौ तक का टारगेट रखें। ग्लोबल ग्रोथ में थोड़ा बहुत सुधार दिखेगा। क्रूड के अंदर वो कह रहे हैं कि एक बार चाहें तो आप बिकवाली कर सकते हैं, थोड़ा प्रेशर आपको वापस आता दिखेगा। अच्छा साइन है इक्विटी मार्केट्स के लिए अगर क्रूड के अंदर बिकवाली की सलाह कमोडिटीज़ की तरफ से आ रही है तो। ये दोनों ट्रेड उनकी तरफ से सुझाए गए हैं। अब जरा ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स जान लेते हैं। दिवांशी हमारे साथ जुड़े। दिवांशी, रिपोर्ट्स बताएं ब्रोकिंग हाउसेस की।
बिल्कुल, आज सबसे पहले शुरुआत भारतीय इंफ्राटेल से करते हैं, क्योंकि यहाँ पे अनुमान था कि नतीजे जो हैं वो थोड़े से बेहतर आते हुए दिख सकते हैं इस तिमाही में, लेकिन जो नतीजे वो अनुमान से थोड़े से कम आते हुए दिखे हैं। उसके बाद यहाँ पे सीएलएसए ने अपने जो लक्ष्य हैं वो भी घटा दिया और रेटिंग भी यहाँ पे घटाकर बिकवाली की सलाह दे रहे हैं। लक्ष्य यहाँ पे 300 से घटाकर 285 तक के दे रहे हैं और ये मान के चल रहे हैं कि चौथी तिमाही में एक जो नतीजे हैं वो थोड़े से कम आते हुए दिखे हैं और जो टेंडेंसी का आउटलुक है वो भी थोड़ा सा कम आता हुआ दिखा है। इसी के चलते उन्होंने अपनी रेटिंग भी घटा दी है। साथ ही आज आप अल्ट्राटेक सीमेंट पर नज़र कीजिए, यहाँ पे मॉर्गन स्टैनली ने रेटिंग बढ़ाई है, ओवरवेट की रेटिंग अब वो अल्ट्राटेक सीमेंट पे दे रहे हैं और जो लक्ष्य है वो भी बढ़ा दिया है। पहले 4116 तक के लक्ष्य वो दे रहे थे, अब बढ़ाकर 5147 तक के नए टारगेट्स वो यहाँ पे बता रहे हैं। मान रहे कि जो नतीजे वो थोड़े से बेहतर आते हुए दिखे हैं। जिस तरह से कीमतें बढ़ेंगी उसका जो फायदा है वो कंपनी को मिलता हुआ दिखेगा और साथ ही सीएलएसए ने भी खरीदारी की राय को बरकरार रखा है। 5270 तक के लेवल्स वो यहाँ पे बता रहे हैं। हेक्सावेयर पर मैक्वारी ने आउट परफॉर्मेंस रेटिंग दी है, साथ ही अपने जो लक्ष्य हैं वो भी बढ़ा दिए हैं।
लक्ष्य 440 से बढ़ाकर 460 तक के कर दिए हैं, 20 रुपए तक के लक्ष्य बढ़ाए हैं और वो ये मान के चल रहे हैं कि जो सीजनल दिक्कतें थी इस क्षेत्र में, इसके बावजूद यहाँ पे जो नंबर्स हैं वो थोड़े से बेहतर आते हुए दिखे हैं। सी वाई स्टार्टिंग, क्योंकि ये पहला पहली तिमाही है कंपनी के लिए, ये भी काफ़ी पॉजिटिव। और आखिर में सी एल एस ने आई सी आई सी आई प्रूडेंशियल पर रिपोर्ट निकाली है जहाँ पे खरीदारी की राय है, यहाँ पे भी उन्होंने लक्ष्य बढ़ा दिया है। साढ़े चार सौ तक के लक्ष्य थे, फोर सेवेंटी फाइव तक के नए टारगेट्स वो बता रहे हैं और यहाँ पे भी यही मान के चल रहे हैं कि जो नतीजे हैं थोड़े से बेहतर आते हुए दिखे हैं, परसिस्टेंसी रेशियोज बेहतर आते हुए दिखे हैं।
ठीक है देवांशी, बहुत शुक्रिया है सारे के सारे रिपोर्ट्स बताने के लिए।